अगले 10 साल में 200 करोड़ की वैल्यू हो जाने वाली है। business मॉडल को अक्रॉस द वर्ल्ड फैलाना चाहते हैं, आपकी कंपनी की वैल्यूएशन कैसे 100 करोड़ या 200 करोड़ तक पहुंचेगी, ग्राहक आप तक पहुंच सके, उसके लिए आपको बहुत बड़ी funding की जरूरत है। इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि अगर एक भी चीज आपने स्किप कर दी तो वहीं आप समझने में थोड़ा सा पीछे रह जाएंगे। This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom pan India. Hi friends, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम आज बात करने वाले हैं business में किस तरह से crowdfunding लेकर आप अपने business को एक्सपेंशन की ओर ले जा सकते हैं। आप जानते हैं कि business में अगर इन्वेस्टमेंट लेना है ना, तो बहुत सारे तरीके हैं। आप loan ले सकते हैं बैंक से, आप वेंचर कैपिटलिस्ट से मिल सकते हैं, आप एंजल इन्वेस्टर से मिल सकते हैं, बहुत सारे तरीके हैं और उससे रिलेटेड बहुत सारे वीडियो आपको ऑलरेडी यूट्यूब पर मिल जाएंगे। लेकिन आज जिस विषय पर बात करने वाला हूं वो है crowdfunding. अब crowdfunding का मतलब क्या होता है कि आप किसी एक व्यक्ति को अपनी कंपनी की इक्विटी ना बेचकर, चाहे वो एंजल इन्वेस्टर हो या वेंचर कैपिटलिस्ट हो, आप बहुत सारे लोगों के समूह को इन्वाइट करते हैं कि वो आपके पास आएँ, आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करें या एक तरह से आपके शेयर होल्डर बने और उनके पैसे से आप business को आगे लेकर चलें। तो crowdfunding किस लिए की जाती है पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हमें ये पता ही नहीं होगा कि पब्लिक आपको fund किस लिए दे सकती है, तब तक आप पब्लिक से fund मांग भी नहीं सकते। तो सबसे पहले तो business सेटअप के लिए, अगर आपका business एक प्रॉफिटेबल business है या आपको लगता है कि भविष्य में मेरी कंपनी करोड़ों की हो जाएगी, तो आप business सेटअप को बहुत तेज़ी से बढ़ाना चाहेंगे, जिसमें आपका इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, फैक्ट्री सेटअप हो गया, प्लांट एंड मशीनरी हो गया, टूल एंड इक्विपमेंट हो गया, रॉ मटेरियल प्रोक्योरमेंट हो गया। तो ये business सेटअप से रिलेटेड चीज़ें हो गई। आपको बहुत सारे business को डेवलप करने के लिए मार्केटिंग का सहारा लेना पड़ेगा, जैसे ऑफलाइन मार्केटिंग हो गई, ऑनलाइन मार्केटिंग हो गई। और friends, offline and offline online marketing से रिलेटेड भी ना काफ़ी सारे वीडियो इस चैनल पर मैंने पहले से दिए हुए हैं। दूसरा, ब्रांडिंग के लिए, अपने business में अपने business की ग्रोथ बढ़ाने के लिए, सेल बढ़ाने के लिए आपको सबसे पहले करनी होगी ब्रांड पोजीशनिंग, कि किस तरह के ग्राहक को आप अपना प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज पहुंचाना चाहते हैं, और अपने ब्रांड की अवेयरनेस मार्केट में पहुंचानी होगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ग्राहक आप तक पहुंच सकें। उसके लिए आपको बहुत बड़ी funding की ज़रूरत है। और इसके अलावा funding का इस्तेमाल क्या होता है, business के एक्सपेंशन के लिए। आप अपने business मॉडल को अक्रॉस द वर्ल्ड फैलाना चाहते हैं तो उसके लिए आपका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क हो गया, फ्रेंचाइजी हो गया, डीलरशिप हो गया, सेल्स नेटवर्क हो गया या डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क हो गया। ये सारा तरीका है जिससे आप अपने business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहते हैं। तो जब आप crowdfunding लेना चाहते हैं तो आपके इन्वेस्टर जानना चाहते हैं कि आप उस पैसे का इस्तेमाल कैसे करेंगे और उनको मिलने वाला लाभ क्या होगा। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, अगर आप crowdfunding लेना चाहते हैं तो उसका पैसा आप अपने निजी स्वार्थ के लिए या पर्सनल यूटिलिटी के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपका सारा पैसा business के एक्सपेंशन के लिए मिला है और वो पैसा आपको business में ही इन्वेस्ट करना पड़ेगा। आपको करना क्या होता है, इसके सारे स्टेप्स मैं आपको बताने वाला हूँ।
इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि अगर एक भी चीज़ आपने स्किप कर दी तो वहीं आप समझने में थोड़ा सा पीछे रह जाएंगे। तो business में अगर funding चाहिए तो funding के मेथड ऑलरेडी आपको पता ही है। एंजल इन्वेस्टर्स के पास आप जा सकते हैं, फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के पास आप जा सकते हैं, वेंचर कैपिटलिस्ट से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या बैंक के थ्रू loan ले सकते हैं, या प्राइवेट फाइनेंस ले सकते हैं, या N B F C non banking finance corporation से आप loan ले सकते हैं। मैं बात कर रहा हूँ crowdfunding के बारे में, और crowdfunding में क्या होता है, या loan अगेंस्ट आप सिक्योरिटी भी ले सकते हैं। आज मैं बात करने वाला हूँ crowdfunding के बारे में। तो इसका मतलब क्या है कि सबसे पहले आपको ये समझना चाहिए कि बहुत सारी कंपनीज कैसे crowdfunding इकट्ठा करती है। अभी एक न्यूयॉर्क टाइम्स में एक आर्टिकल आया था जिसमें एक बताया था कि ग्रीन बे पैकर्स इकलौती फुटबॉल टीम की कंपनी है जिसने अपने फैंस को टीम की हिस्सेदारी बेचकर पाँच लाख से ज़्यादा शेयर धारक बना लिए। मतलब एक कंपनी ने क्रिकेट टीम खरीदने के साथ साथ अपने जो व्यूअर्स हैं, जो आ, उसके क्रिकेट मैच देखने वाले लोग हैं, उन्हीं को शेयर बेच दिए और पाँच लाख शेयर धारक बना लिए और बहुत सारा पैसा उसने इकट्ठा किया। और उसके बाद वो रोज़ाना उस business प्रोस्पेक्ट पर आगे काम करती है और अपना प्रॉफिट कमाती है और प्रॉफिट का एक हिस्सा अपने शेयर होल्डर को देती है। तो करती कैसे है ये सारा काम? सबसे पहले crowdfunding के लिए आपकी कंपनी की authorise share capital value minimum दस लाख रुपए होनी चाहिए। अगर इससे ज़्यादा होती है तो और भी अच्छा है, क्योंकि जब आपकी कंपनी की ऑथराइज शेयर वैल्यू दस लाख रुपए होगी तो आप अगर नंबर ऑफ शेयर एक लाख निकालते हैं तो दस रुपए के एक शेयर की वैल्यू हो गई। तो यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कितने नंबर ऑफ शेयर आप इशू कर रहे हैं। अगर आपकी कंपनी की वैल्यू दस लाख की जगह बीस लाख होती है तो आपके नंबर ऑफ शेयर दो लाख हो जाएंगे, तीस लाख होती है तो तीन लाख हो जाएंगे। तो जितने ज़्यादा नंबर ऑफ शेयर होंगे उतनी कम इक्विटी आप आसानी से पब्लिक पर ले जा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट फ्यूचर प्रोजेक्शन वैल्यू आपकी कैलकुलेट होगी, और फ्यूचर प्रोजेक्शन वैल्यू के लिए ना एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनती है। वो पूरी की पूरी प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाने का जो काम होता है वो कंसल्टेंट का होता है, जैसे हमारे ऑर्गेनाइजेशन ये काम करती है। उसमें क्या किया जाएगा कि आने वाले समय में आपकी कंपनी की वैल्यूएशन कैसे हंड्रेड करोड़ या टू हंड्रेड करोड़ तक पहुंचेगी। फ्रेंड्स, एक बात का ध्यान रखना कि इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपके हिसाब से कंपनी की वैल्यूएशन कितनी है। ऐसे तो हर व्यक्ति को लगता है कि भाई मेरी कंपनी की वैल्यूएशन दो सौ करोड़ है, तीन सौ करोड़ है, पाँच सौ करोड़ है, पर उसका अप्रूवल क्या है, उसको कैसे सर्टिफाइड किया जाता है। आप अपनी कंपनी की जो भी, अभी बताऊंगा कैसे किया जाता है, सौ से दो सौ करोड़ की वैल्यूएशन करेंगे, उस वैल्यूएशन के हिसाब से आप शेयर ऑफर करेंगे पब्लिक को। कितने? सिर्फ बीस परसेंट। मतलब सौ करोड़ की कंपनी की वैल्यू है, उसका बीस परसेंट आप ऑफर करेंगे तो बीस करोड़ की इक्विटी आप पब्लिक से मांगेंगे, fund पब्लिक से रेज करेंगे, जो कि फ्यूचर वैल्यू के आधार पर होगी। इसके अलावा crowdfunding में मैंने आपको बताया भाई बीस परसेंट आप ले रहे हैं, सौ करोड़ की वैल्यू है तो बीस करोड़, दो सौ करोड़ की है तो चालीस करोड़, तीन सौ करोड़ की है तो साठ करोड़, मतलब बीस परसेंट इक्विटी आपने पब्लिक को ऑफर कर दी। लेकिन आपकी कंपनी की जो वैल्यूएशन है वो आपके कहने से नहीं होगी, उसका एक तरीका है। उसका तरीका क्या है कि सबसे पहले आपकी जो कंपनी है वो एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होनी चाहिए।
जिसमें मिनिमम टू और मैक्सिमम सेवन डायरेक्टर्स हो सकते हैं। आपका एक प्रॉपर business मॉडल होना चाहिए। कोई भी business हो सकता है या कोई भी सर्विसेज हो सकती हैं। जैसे आप ऑनलाइन ई कॉमर्स कंपनी चलाना चाहते हैं, आप टूर एंड ट्रैवल कंपनी चलाना चाहते हैं, आप किसी चीज़ की मैन्युफैक्चरिंग करना चाहते हैं, आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं, आप प्रोडक्शन यूनिट लगाना चाहते हैं, आप डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क बनाना चाहते हैं, तो आपका एक वायबल business मॉडल होना चाहिए ताकि एक इन्वेस्टर को उस business मॉडल को देखकर ये समझ में आए कि हाँ ये वो business है जो भविष्य में ग्रो करेगा और आने वाले पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल में इसकी वैल्यू दो सौ से तीन सौ करोड़ की पहुंच जाने वाली है। जैसे एक इन्वेस्टर एक जगह भी अगर पैसा इन्वेस्ट करता है ना, तो वो देखता है कि मेरी फ्यूचर वैल्यू क्या होगी, मेरा पैसा लॉस में तो नहीं चला जाएगा, कहीं मेरा शेयर डूब तो नहीं जाएगा, मेरे शेयर की क्या गारंटी होगी। बहुत सारे प्रश्न होते हैं, वो सारे प्रश्न आप मेरी टीम से भी पहुंच पूछ सकते हैं। इसके अलावा आपके पास दो सौ से तीन सौ लोगों का ऐसा नेटवर्क होना चाहिए जो जब आप उनको अपना शेयर इशू करें तो उनमें से बहुत सारे लोग उसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि नब्बे दिन का समय मिलता है आपकी कंपनी की वैल्यूएशन होने के बाद। नाइन्टी डेज़ के अंदर आपने जितने शेयर बेच दिए उतने बेच दिए। ऐसी पब्लिक लिमिटेड कंपनी में भी होता है। जैसे अगर आप आईपीओ जब किसी कंपनी का लॉन्च होता है, चाहे वो एसबीआई का हो या एलआईसी का हो या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का एक आईपीओ लॉन्च होता है, तो वहाँ पर देखा जाता है कि नाइन्टी डेज़ में कितने लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है। तो ठीक आपके पास क्या क्या होना चाहिए, एक private limited company, profitable business model और वायबल प्रोजेक्ट होना चाहिए जिसका प्लान अगले तीन साल, पाँच साल और पंद्रह साल में क्या है। और आपकी कंपनी की जो वैल्यूएशन है उससे पहले आपने अपनी कंपनी के ऑथराइज कैपिटल टेन लाख रुपी की है, उससे रिलेटेड आपके पास आरओसी से अप्रूवल होना चाहिए। जब आप आरओसी से अपनी कंपनी के ऑथराइज शेयर कैपिटल इंक्रीज करा लेंगे तो उसके बाद क्या होना चाहिए, आपने जो प्रोजेक्ट प्लान बनाया है वो सर्टिफाइड होना चाहिए फ्रॉम फ्रॉम द वैल्यूएटर, कौन, अपॉइंटेड बाय आरबीआई और आईबीबी। आरबीआई बहुत सारे ऑफिसर्स को अपॉइंट करती है जिनका काम होता है किसी भी कंपनी के business मॉडल को स्टडी करके इस बात का अप्रूवल देना कि हाँ ये वो कंपनी है जिसकी अगले दस साल में दो सौ करोड़ की वैल्यू हो जाने वाली है। आपके कहने से कोई वैल्यू काउंट नहीं होती, वैल्यू काउंट होती है ऑथराइज आरबीआई एंड आईबीबीआई के ऑथराइज वैल्यूएटर होते हैं, वो बताते हैं कि हाँ ये जो प्रोजेक्ट प्लान है ये वाइबल है, ये ट्रस्ट वर्दी प्लान है, और वो उसको अप्रूव करते हैं। उसके बाद शेयर आप ऑफर करेंगे पब्लिक को, और ध्यान रखिए जब हम प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की बात करते हैं तो केवल आप दो सौ शेयर होल्डर तक ही अपने शेयर इशू कर सकते हैं। इसका मतलब यदि आपका दस रुपये का एक शेयर है और अगर आपने उसको प्रीमियम दो हज़ार पर बेचा है प्रीमियम मिला के, क्योंकि ये जो वैल्यू किसने काउंट की है, कैलकुलेट की है, ये कैलकुलेट की है वैल्यूएटर ने, तो आपका एक शेयर दो हज़ार रुपये का हुआ। इसका मतलब आप दो सौ शेयर होल्डर्स को ही जितने नंबर ऑफ शेयर आपने इशू किए हैं वो बेच सकते हैं। चाहे आपके शेयर आप दस हज़ार इशू करें, पचास हज़ार इशू करें, एक लाख इशू करें। तो इशू कैसे करेंगे, जब आपकी कंपनी की नंबर ऑफ शेयर की वैल्यू ज़्यादा होगी, नंबर ऑफ शेयर्स आपके पास ज़्यादा होंगे। इसीलिए कंपनी की जो आरओसी में आपका नंबर ऑफ शेयर हैं वो ज़्यादा रजिस्टर किए जाते हैं ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक कम इक्विटी में ज़्यादा funding इकट्ठी कर सकें और 200 का नंबर भी क्रॉस ना कर पाएँ। एक शेयर होल्डर एक शेयर खरीदेगा तब भी वो एक शेयर होल्डर है, वो एक लाख शेयर खरीदेगा तब भी वो एक शेयर होल्डर है। इसीलिए नंबर ऑफ शेयर होल्डर ज़्यादा नहीं हो सकते 200 से, तो आपको एक ही शेयर होल्डर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर बेचने होते हैं। तो ये वो तरीका है। इसके अलावा नेक्स्ट क्या रहता है इसमें कि अगर आपके मन में इससे रिलेटेड कोई भी प्रश्न है ना कि भाई आ, मेरे पास प्राइवेट लिमिटेड कंपनी भी है, मेरे पास एक वायबल business प्लान भी है, मैं जो काम कर रहा हूँ वो प्रॉफिटेबल है, या हो सकता है और लॉकडाउन के पीरियड में उसमें लॉस गया हो, या भविष्य में अभी वर्तमान में वो बहुत तेज़ी से ना चल रहा हो, पर पास्ट परफॉर्मेंस तो आपकी है, एज ए प्रमोटर आपने business को अच्छे से काम को सर्वाइव किया है और अच्छा प्रॉफिट कमाया है, तो आपकी प्रोजेक्शन रिपोर्ट बनेगी। इससे रिलेटेड यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है ना तो आप वो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें ताकि हमारी टीम कमेंट बॉक्स में आपको उसका रिप्लाई दे। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि crowdfunding से रिलेटेड हमारी टीम आपको हेल्प करे तो आप कॉल करें हमारी टीम को इस नंबर पे, और रिक्वेस्ट है कि ये कॉल सुबह 11 बजे से शाम 6 बजे के बीच में करें तो आपको प्रॉपर रिस्पॉन्ड होगा। उसके बाद अगर आपको लगता है कि आपको बात समझ में आई है तो आप अपॉइंटमेंट के बारे में बात करो, get an appointment with me, आप मेरे साथ अपॉइंटमेंट लो और अपॉइंटमेंट पे हम सारी चीज़ों को डिटेल डिस्कस करेंगे। और अगर आपको लगता है कि वो funding आपको चाहिए तो उसके लिए हम आपको पूरा सपोर्ट करेंगे उस पूरे मॉडल को डिज़ाइन करने के लिए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं और आपके लिए बहुत सारे business Videos इस चैनल पर मिलने वाले हैं, इसीलिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। जय हिंद, जय भारत।